नमस्कार दोस्तों, Vibrant e-learning प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज के इस सेशन में वन वर्ड का रिवीजन करेंगे। जो भी दोस्त लाइव हैं फटाफट एक बार शेयर कर दें ताकि आपके दोस्त भी जुड़ सकें। हाँ, जो भी दोस्त लाइव हैं फटाफट एक बार शेयर कर दें क्लास को। और वॉइस क्लियरिटी आ रही है आपको? हाँ, तो देखो पहला क्वेश्चन आज का, person who maliciously sets fire to building और अदर प्रॉपर्टी, इंसेंडियरी, हिपोक्रेट, प्रोटेक्टर और सेवियर। इसमें फटाफट आप आंसर दें, क्या आंसर होगा इसका? हाँ, जल्दी से आंसर दे फटाफट। सब एक एक ऑप्शन का आपको मीनिंग भी देखना है। एक ऐसा यानी पर्सन हु मेलिशियसली, मेलिशियस का मतलब क्या होता है? बुरी नीयत का आदमी। सेट्स फायर टू बिल्डिंग और अदर प्रॉपर्टी, जो क्या करे आग के अंदर बिल्डिंग और दूसरी प्रॉपर्टी है वो खराब कर दे, तो उसको क्या बोलेंगे? इंसेंडरी बोलेंगे, यानी आग के अंदर ध्वन कर दे। हिपोक्रिट का मतलब होता है पाखंडी, यानी जो बंदा है वो नहीं दिखाता उसको हिपोक्रिट बोलते हैं। और प्रोटेक्टर का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ से प्रोटेक्शन दे यानी रक्षा करे। और सेवियर का मतलब भी आप क्या कर सकते हैं? रक्षक कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो यानी ये दोनों आपस में सिनोनिम हो गए, ये हिपोक्रिट पाखंडी हो गया और ये अग्नि विध्वंसक हो गया। क्लियर है? तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, one who uses violence to achieve political aims, vandal, activist, terrorist और विजार्ड। तो इसमें कौन सा आंसर सही होगा? आप सही आंसर कमेंट करें। हाँ, जो भी दोस्त लाइव नए जुड़े हैं वो एक बार शेयर भी कर दें। One who uses violence, violence का मतलब क्या होता है? हिंसा, टू अचीव पॉलिटिकल एम्स, यानी अपने पॉलिटिकल टारगेट पूरे करने के लिए जो हिंसा कराए उसको क्या बोलेंगे? तो वेंडाल विध्वंसक होगा, एक्टिविस्ट सक्रियकर्ता और टेररिस्ट आतंकवादी। तो इसमें आंसर कौन सा हो जाएगा? टेररिस्ट हो जाएगा। विजार्ड क्या होता है? विजार्ड तो आप सिंपल बोल सकते हैं इसको जादूगर। क्लियर है? फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें, सारे इजी इजी ऑप्शन है इसमें तो।
Place where bees are kept, hive, apiary, graveyard और सिमेट्री। इसमें भी फटाफट आप आंसर कमेंट करें, इजी क्वेश्चन है। ऐसी जगह जहां पर यानी मधुमक्खियां रखी जाती है, ठीक है ना, हाइव, अपियरी, ग्रेवयार्ड और सिमेट्री, तो इसमें ऑप्शन कौन सा होगा? अब इसमें देखो आप ऑप्शन इन दो के अंदर कंफ्यूज होंगे कि हाइव मधुमक्खी का छत्ता होता है तो रखा नहीं जाता है, अपने आप ही रहती है, ठीक है ना। अपियरी के अंदर मधुमक्खी पालन होता है, तो एपी जो रूट है वो किसका है, बी का है, और एरी का मतलब क्या होता है, प्लेस होता है। तो इसलिए यहाँ पर ये दो कीवर्ड मिल गए अपन को, प्लेस मिल गया और बी मिल गया, ये दोनों इसमें मिल रहे हैं, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ऐसी जगह जहाँ पर मधुमक्खियों को रखा जाता है। ग्रेवयार्ड और सिमेट्री दोनों आपस में सिनोनिम होंगे कि ग्रेवयार्ड यानी कब्रिस्तान को बोलते हैं, सिमेट्री भी आप किसको बोलेंगे, शमशान घाट या कब्रिस्तान को बोल देंगे। तो ये दोनों अंतिम यात्रा की जगह है, मोक्ष धाम जिसको आप बोलते हैं। Place where birds are kept, apiary, aviary, depository और वेन्यू। अब इसमें जो आप देखेंगे तो एक तो पहले क्वेश्चन का ही ऑप्शन इसके अंदर रिपीट है, ऐसी जगह जहां पर पक्षियों को रखा जाता है, तो अपियरी, एवियरी, डिपॉजिटरी और वेन्यू। वेन्यू आप जनरल बोलचाल में वर्ड यूज करते हैं, बोलते हैं कि पार्टी का वेन्यू कहाँ है, तो वो जगह हो जाएगा। डिपॉजिटरी आप डिपॉजिट करते हैं तो खजाना या जमाखोरी। एवियरी हो जाएगा। एवी किससे बना है, एवी का मतलब बर्ड्स होता है और एरी मतलब क्या हो जाएगा, प्लेस हो जाएगा, तो पक्षी शाला भी आप इसको बोल सकते हैं, ऑप्शन ये हो जाएगा। अपियरी मधुमक्खी शाला अभी आपने पढ़ाई था, वही क्वेश्चन है, ठीक है ना, वही ऑप्शन है। तो एक एक ऑप्शन के आपको सबके मीनिंग देखने हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन गेन कर सकें। नेक्स्ट देखो, pertaining to a period prior to recorded history, prehistoric prehistoric और हिस्टोरिकल, हिस्टोरिक और हिस्टोरिक, तो इसमें आंसर क्या होगा, फटाफट आप आंसर दें। हाँ, इसमें आंसर क्या होगा? Pertaining to period prior to recorded, तो इसके अंदर आपको यहाँ से ही कीवर्ड से ही पता लग गया, एक तो प्रायर आया है और एक हिस्ट्री आया है। अब ये देखो यहाँ पर प्री हिस्टोरिक है तो प्री का मतलब पहले होगा, हिस्टोरिक किससे, हिस्ट्री से रिलेटेड है, तो पूर्व ऐतिहासिक आप इसको बोल देंगे। हिस्टोरिकल का मतलब ऐतिहासिक होता है, ऐतिहासिक जो घटनाएं, कालक्रम, और हिस्टोरिक इसका मतलब भी क्या होगा, ऐतिहासिक। इस हिस्टोरिक का मतलब क्या होगा, आप नाटक की प्रस्तुति भी कर सकते हैं, यानी नाटक के रूप में कोई अभिनय किया जाए या कोई प्रस्तुति दी जाए तो उसको ये बोल देंगे। क्लियर है? आप अगर लिखना चाहें तो हिंदी में ये कर सकते हैं, नाटकीय प्रस्तुति। नेक्स्ट देखो, Policy of extending a country's empire and influence, euphony, imperialism, communism और सोशलिज्म, इसमें क्या आंसर होगा? फटाफट आप आंसर दें कि policy of extending a country's empire and influence, यानी ऐसी कोई पॉलिसी जिसके अंदर एम्पायर और उसका प्रभाव बढ़े तो उसको आप साम्राज्यवाद बोलते हैं। यहाँ पर साम्राज्यवाद कौन सा होगा, वो हो जाएगा इम्पीरियलिज्म। कम्युनिज्म का मतलब क्या हो जाएगा, समाजवाद कर देंगे। सोशलिज्म का मतलब भी समाजवादी, आप सोसाइटी से रिलेटेड कर देंगे। यूफोनी में अगर आप देखें तो इसमें थोड़ा सा अलग होगा। यू का मतलब होता है पॉजिटिव या फिर गुड होगा और फोन का मतलब साउंड होगा, तो इसको आप सुरीली आवाज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा बोलना। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। Place of good climate for individuals, asylum, forum, rostrum और स्टेज, इसमें आंसर क्या होगा? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। यानी ऐसी जगह जहां पर इंडिविजुअल के लिए अच्छा क्लाइमेट हो, तो ऐसा स्थल क्या होगा? जैसे मान लो कि पागलों के लिए अच्छी जगह पागलखाना होगा, बीमार के लिए आप सैनिटोरियम या हॉस्पिटल कर सकते हैं, तो ऐसी जगह कौन सी होगी? तो इसमें आप अजाइलम कर देंगे, शरण स्थल। फोरम, रोस्ट्रम और स्टेज, आप इनको क्या बोलेंगे? मंच बोल सकते हैं। अब इनमें फर्क इतना होता है कि फोरम का मतलब ऐसी जगह जहां पर पब्लिक स्पीकर स्टैंड कर खड़ा होके कोई भाषण दे। रोस्ट्रम के अंदर अगर पब्लिक स्पीकर स्पीच भी दे, साथ में कोई गिफ्ट वगैरह भी ग्रहण कर सकता है या दे भी सकता है, तो वो हो जाएगा। स्टेज आप सिंपल वर्ड यूज करते हैं। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर।
Responsible according to law, repatriate, responsible, legal और लाइबल। रिस्पॉन्सिबल का मतलब जवाबदेही होगा, अकॉर्डिंग मतलब के अनुसार, और लॉ का मतलब कानून के अनुसार अगर आप किसी चीज़ के प्रति जवाबदेही हैं तो उसके लिए आंसर कौन सा होगा। अब देखो रिस्पॉन्सिबल तो वापस वही क्वेश्चन में है, वही आ गया जवाबदेही, तो लेकिन ये अकॉर्डिंग टू लॉ दे दिया इसमें, तो ये भी चीज़ आपको देखनी है। हाँ, उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे लाइबल। बोलते हैं ना उत्तरदायी होना, या कई बार कई कंपनियों में फ्रॉड कर जाते हैं तो किसी पर ये मान लो कि शरीफ आदमी बच जाए और वो भी उस कंपनी में पार्टनर है तो उसकी लाइबिलिटीज़ बढ़ जाती है, उत्तरदायित्व बढ़ जाता है। लीगल कानूनन या वेद होगा। रिपेट्रिएट ये बना है आर ई प्लस पेट्री से, तो रिपेट्रिएट को क्या बोलते हैं, पुनर्निवासित करना, ठीक है। पेट्री मतलब फादर होगा, री का मतलब बैक अगेन। और अगर इसमें आप एक्सपेट्रिएट करेंगे तो निर्वासित करेंगे उसकी जमीन जायदाद से, मदरलैंड से उसको बेदखल कर देना। रिपेट्रिएट का मतलब वापस बसाना उसको। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, salt water lake separated from the sea by sand banks, island, peninsula, lagoon और लेक, इसमें आंसर क्या होगा? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। हाँ, ये पेनिनसुला, लैंगून, लेक सारे जियोग्राफिकल टर्म है। आइलैंड आप किसको टापू को बोलते हैं। पेनिनसुला, पेनिनसुला में देखो आप पी ई एन और इंसुला से बना है। इंसुला आप मान सकते हैं इंसुलेटर, प्रोटेक्शन। तो ऐसी जगह जो तीन तरह से पानी से प्रोटेक्टेड है और लगभग प्रोटेक्टेड है तीन तरह से और एक जगह से स्थल से जुड़ा हुआ है। क्योंकि पेन का मतलब क्या होगा, पेन का मतलब होता है ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट या सेकंड फ्रॉम द लास्ट. लेकिन अगर पेन वर्ड की फॉर्म में आए, किसी वर्ड में ना आए, तब इसका मीनिंग आप ये पेन भी कर सकते हैं या फिर पशुओं का बाड़ा भी कर सकते हैं, ठीक है ना। इसलिए इसको क्या बोलेंगे, प्रायद्वीप बोलेंगे। और साल्ट वाटर लेक सेपरेटेड यानी समुद्र के द्वारा सैंड बैंक अलग से बना हुआ हो मिट्टी के अंदर, यानी एक परत सी अलग दिखे, तो उसको क्या बोलते हैं, खारे पानी की झील बोलते हैं या लैंगून बोलते हैं। लेक आप सिंपल झील को बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। हाँ, जो भी दोस्त नए जुड़े हैं वो एक बार शेयर भी कर दें आप। नेक्स्ट देखो, science of mankind as an animal, anthropology या नेचुरलिज्म, रिसेस और बायोलॉजी, तो इसमें आंसर कौन सा आएगा?
बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ऑप्शन भी इसके तो इजी हैं। नेचर से रिलेटेड है या फिर बायोलॉजी आपको पता ही है। इसमें एक ही वर्ड है, वो क्या है? एंथ्रोपोलॉजी। क्योंकि एंथ्रोप का मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा मैनकाइंड, और लॉजी का मतलब होगा टू स्टडी। तो यहाँ साइंस मान लें या स्टडी मान लें, मैनकाइंड दे रखा है। तो एंथ्रोपोलॉजी को आप हिंदी में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? इसको लिख देंगे मानव विज्ञान। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर। Stealing from the writing of others, plagiarism, tributary, narcosis और सेलिबेसी। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? फटाफट आंसर दें आप। यानी दूसरों की राइटिंग से आप अगर चुरा लेते हैं आर्ट या लिटरेचर के अंदर, अगर आप कोई बुक पब्लिशिंग का काम कर रहा है, राइटिंग का काम कर रहा है, उसका मैटर चुरा के आप अपने नाम से पब्लिश कर देते हैं, तो ऐसी चोरी को क्या बोलते हैं आप हिंदी के अंदर? साहित्यिक चोरी बोलते हैं। तो साहित्यिक चोरी यहाँ क्या हो जाएगा? प्लेगरिज्म हो जाएगा। और ट्रिब्यूटरी का मतलब आप बोलते हैं सहायक नदी, इसको क्या बोलेंगे? सहायक नदी। नार्कोसिस का मतलब क्या होता है? नींद की औषधि, या आप इसको एक वर्ड में लिखें तो आप लिख सकते हैं निंद्राजनक, निंद्राजनक कर दें। सेलिबेसी का मतलब क्या कर सकते हैं आप? ब्रह्मचर्य कर सकते हैं, यानी सेलिबेट बोलते हैं कुंवारा पुरुष, और उसकी अवस्था को सेलिबेसी बोलते हैं। तो आप इसको क्या बोलेंगे? ब्रह्मचर्य बोल सकते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर। Woman who is in charge of nursing and domestic arrangement in a hospital, matron, nurse, superintendent और इंचार्ज, इसमें क्या आंसर आएगा? यानी एक ऐसी महिला जो नर्सिंग स्टाफ या डोमेस्टिक अरेंजमेंट होता है हॉस्पिटल में, उसकी इंचार्ज हो, उसको आप सरक्षिका बोलेंगे। सरक्षिका आप किसको बोल सकते हैं? मेट्रॉन को बोल सकते हैं। नर्स का मतलब जानते हैं आप, अगर नर्स का दूसरा मीनिंग देखें आप तो लालन पालन करना, देख रेख करना भी होता है। सुपरिंटेंडेंट का मतलब एक है, जैसे आप इंस्पेक्टर बनेंगे तो आपके ऊपर जो ऑफिसर होगा उसका नाम क्या होगा? सुपरिंटेंडेंट होगा। यानी ऐसा कोई बंदा जिसके पास बहुत सारी अथॉरिटी हो कंट्रोल करने की, तो उसको सुपरिंटेंडेंट बोलेंगे। ये स्पेलिंग के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन स्पेलिंग के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंचार्ज आप जानते ही हैं।
नेक्स्ट देखो, woman whose husband is dead, इससे इजी क्वेश्चन हो ही नहीं सकता, ये सभी जानते हैं। एक ऐसी महिला जिसका पति खत्म हो गया हो, विडोवर, विडो, स्पिंस्टर और मेट्रोन। मेट्रोन जैसा कि आपने पहले देख ही लिया है सरक्सी का वाला। स्पिंस्टर आप बोलते हैं कुंवारी महिला, कुंवारी लड़की नहीं, कुंवारी लड़की के लिए आप वर्जिन वर्ड यूज़ करेंगे, कुंवारी महिला के लिए आप स्पिंस्टर वर्ड यूज़ करेंगे। तो ऐसी महिला जिसका पति खत्म हो गया है तो उसको विधवा बोलते हैं। ऐसा व्यक्ति यहाँ पर ऐसा कर देते man whose wife is dead, तो ये हो जाता है विडोवर, जिसको आप हिंदी में क्या बोलते हैं, विधुर बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें फिर। साइंस ऑफ प्लांट्स, टेक्सिको टॉक्सिकोलॉजी और बॉटनी, जूलॉजी और बायोलॉजी। तो प्लांट्स की स्टडी किस साइंस में करते हैं आप? जो भी दोस्त लाइव हैं फटाफट आंसर दें। हाँ, प्लांट की स्टडी किस साइंस में करते हैं आप? वनस्पति विज्ञान में करते हैं, बॉटनी में, क्योंकि ये तो बहुत बार पढ़ा हुआ है आपका। बायोलॉजी, बायो का मतलब क्या होता है? लाइफ होता है, तो इसको क्या बोलेंगे? लाइफ की स्टडी यानी जीव विज्ञान बोल देंगे। जू, जू का अगर अकेला आप वर्ड की फॉर्म में मीनिंग लेंगे तो चिड़ियाघर होगा, अगर जू जू करेंगे तो जंगली कबूतर होगा, और यहाँ आपने रूट में लिया तो इसका मतलब एनिमल होगा, और लॉजी मतलब स्टडी, तो इसको क्या बोलेंगे? जंतु विज्ञान बोलेंगे। और टॉक्सिक का मतलब क्या होता है? टॉक्सिक का मतलब होता है आपका पॉइजन, पॉइजन मतलब जहर, लॉजी मतलब स्टडी, तो किसकी स्टडी करना? जहर की स्टडी, विष विज्ञान बोलते हैं इसको। हिंदी में क्या बोलेंगे इसको? विष विज्ञान, विष विज्ञान बोलेंगे। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर। Person without manners of polish और पॉलिश्ड, ये कर देना, बारबेरियन, अनपॉलिश्ड और पर्सनल और विजार्ड, तो इसमें आंसर क्या आएगा? एक ऐसा व्यक्ति जिसके अंदर यानी मैनर्स नहीं है, तौर तरीके नहीं है या सुसंस्कृत नहीं है, तो उसको क्या बोल देंगे? उसको बोलेंगे आप बारबेरियन, असभ्य बोल सकते हैं। बारबेरियन को क्या बोल सकते हैं? असभ्य। अनपॉलिश्ड का मतलब क्या हो जाएगा? अन का मतलब नोट, यानी जो चमकदार नहीं हो या अपरिष्कृत हो, जो शुद्ध नहीं हो। और पर्सनल का मतलब आप बोलेंगे इसको हिंदी में बहुत बार यूज करते हैं आप कार्मिक। और विजार्ड का मतलब क्या होगा? विजार्ड को आप बोलते हैं जादूगर, विजार्ड जादूगर हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर।
पर्सन हु डिजाइंस बिल्डिंग, एक ऐसा व्यक्ति जो बिल्डिंग डिजाइन करता है, डिजाइनर, इंजीनियर, क्यूरेटर और आर्किटेक्ट। इसमें क्या आंसर होगा? इसमें क्या आंसर होगा? फटाफट आंसर दें आप। एक ऐसा आदमी जो बिल्डिंग डिजाइन करता है उसको क्या बोलेंगे? आर्किटेक्ट बोलेंगे। क्यूरेटर क्या होता है? यानी एक ऐसा बंदा जो म्यूजियम की देखरेख करता है, म्यूजियम की देखरेख करता है उसको क्यूरेटर बोलेंगे, संग्रहालय अध्यक्ष बोलेंगे। और इंजीनियर अभियंता को बोलेंगे, डिजाइन करने वाले को डिजाइनर बोल देंगे। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, person kept as a prisoner, critic, captor, captive और प्रोटेक्टर। तो इसमें क्या आंसर आएगा? यानी एक ऐसा बंदा जिसको आपने कैदी बना के रख रखा है, तो कैदी के लिए यहाँ कौन सा वर्ड होगा? कैप्टिव होगा। कैप्टिव को कैदी बोलेंगे। और ये क्या होगा? कैप्टर है वो कैद करने वाला, कैद करने वाला होगा। और क्रिटिक का मतलब आप कर सकते हैं आलोचक, जो आपकी आलोचना करे, इसको क्या बोल देंगे? आलोचक बोल देंगे। और प्रोटेक्टर को आप रक्षक बोल सकते हैं, ठीक है। प्रोटेक्टर क्या हो जाएगा? रक्षा करने वाला, तो रक्षक हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर। One who makes speeches, orator, astronaut, pilot और रेसिपिएंट, इसमें क्या आंसर आएगा? यानी जो ऐसा बंदा जो स्पीच देने वाला हो उसको क्या बोलेंगे? अभी यहाँ पर चार वर्ड है तो वो ओरेटर हो जाएगा। और एस्ट्रोनॉट अगर करें आप तो एस्ट्रो का मतलब क्या होगा? स्टार होगा। नोट का मतलब आप क्या कर सकते हैं? डूअर। तो इसको आप हिंदी में लिखेंगे तो लिख देंगे अंतरिक्ष यात्री, अंतरिक्ष यात्री लिख देंगे, ठीक है ना। पायलट है आपका विमान चालक होगा और रेसिपिएंट प्राप्त करता होगा। रेसिपिएंट क्या होगा? प्राप्त करता बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें फिर, क्लियर है। नेक्स्ट देखो, one who brings goods illegally into the country, customer, articulate, smuggler और क्रिमिनल। तो इसमें क्या आंसर आएगा?
हाँ इसमें देखो एक ऐसा बंदा जो सामान को इलीगली किसी देश में लेकर आता है तो उसको क्या बोलेंगे आप? तस्कर बोलेंगे। तो तस्कर के लिए कौन सा वर्ड यूज करेंगे? स्मगलर यूज करेंगे। क्रिमिनल क्या होता है? अपराधी। आर्टिकुलेट है यानी जो अच्छी तरह से बोलने वाला है, और फिर कस्टमर ग्राहक को बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो। Lover of good food, gourmet, philomuse, philogynist और फिलेंथ्रोप। तो इसमें कौन सा आंसर आएगा? यानी एक ऐसा बंदा जो खाने का शौकीन है, बहुत अच्छा खाना खाता है, उसको क्या बोलेंगे? ज़्यादा भी खाता है और शौकीन भी ज़्यादा है तो उसको गवर्नमेंट बोलेंगे। वैसे गवर्नमेंट होगा, एक्सपर्ट होगा तो। और फिलोम्यूज का मतलब होता है आर्ट और लिटरेचर का प्रेमी, और फिलोगाइनिस्ट होता है महिला प्रेमी, और फिलोएंथ्रोप होता है मानव प्रेमी या फिर आप परोपकारी। इसके अगर आप सिनोनिम लिखें तो ये भी काइंड भी इसका सिनोनिम कर सकते हैं, या इसका जेनरस भी आप सिनोनिम कर सकते हैं, या बेनेवोलेंट कर सकते हैं, ये आप सिनोनिम भी कर सकते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो बहुत बहुत धन्यवाद लगातार बने रहने के लिए। अब नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे। जाते वक्त जिसने भी अभी तक शेयर नहीं किया है तो वो एक बार शेयर भी कर दें। धन्यवाद दोस्तों।